नमबल फाइव यह लिखा जी ambiguous case, ambiguous case वो होता है जिसमें clear नहीं होता है, triangle बननी है या नहीं बननी है, sometimes बनती नहीं है, जैसे कि इस case में तीसरे में होगा, कभी एक बन जाती है, कभी दो बन जाती है, इसलिए ambiguous case में not clear, इसके अदर situation clear नहीं होती कि कितनी triangles बननी है, लिखा है, a triangle ABC in which, देखिए AC और AB given है, angle B पे बनाना है, इसलिए पहले आप ये AB वाला बनाएए, जी, ये AB बनगी 5.2 cm, अब B पे आपने angle बनाना है 45 का, 45 का बनाने के लिए पहले आप 90 का बनाएंगे, यानि पहले 60 बनाया, उसके बाद 120, जी, यहां रखके 120 बनगे, अब 120 को जो आ आपने है, इसका और 60 का हाफ करना है, ये 120 पे रखके, और ये 60 पे रखके आख लगाई, इन्होंने इंटरसेक्ट नहीं किया, और थोड़ा सा इस तरह दोबारा बना लिजिए, अब आप ये B को, और इस वाले पॉइंट को मिलाएंगे, तो 90 का angle, क्योंकि हमने 45 का बनाना इसलिए 90 वाला dotted बनाएंगे, ये dotted बनाया हमें क्योंकि ये सिर्फ ये वाला point चाहिए था, ये 90 का है, अब ये 90 का है, और इधर 0 का है, इन दोनों का हाफ करेंगे तो वो 45 का बन जाएगा, और 45 का बनाने के लिए यहां रखके ऐसे आक लगाई, और ये 90 वाले पे रखके ये 45 डिगरी पे, इस तरह एक point ये मिला, एक ये इन दोनों को जोइन कर दें, ये 45 का अंगल त्यार हो गया, डी point पे, अब question में देखें, A, C, 4.2 है, यानि A से C, और ये 4.2 की compass आपने खोली इतने radius की, अब ये सामने वाली line को cut करेगा, यानि एक तो इस point पे, एक इस point प गई, तो इसने opposite line को दो points पे cut किया, अब ये दोनों points जो हैना, ये C हैं, A का नाम C रख लीजिए, दूसरे का नाम C डैश रख लीजिए, अब आप इस C को A से मिला दें, तो ये triangle बन गी, triangle का नाम है A, B, C, और अगर इसको मिला देंगे, फिर भी इसका नाम A, B, C बन हैं, तो नाम A, B, C, ये triangle और फिर A, B, C, ये वाली, ये दोनों triangle कंडिशन के उपर satisfy का रहे हैं, तो ये लिख देना, इधर भी 4.2 cm और इधर भी, पार 2 में A, B, C 2.5 है, A, B और angle A पे बनाना है, इसलिए पहले A, B बना लीजिए 5 cm, प्योंकि angle A पे है ना, तो जिस line में A ह है, इसमें तो B, C है, जिसमें A है, पहले ये draw कर ले, ये बन की line, अब A पे angle बनाना है 30 का, उसके लिए 60 का बनाएं, उसका half करें, जी ये 60 बना, इसका half आप ऐसे 0 पे रखके, और ये 60 पे रखके, इस तरह से ये करेंगे, ये 30 का बन गया है, अब आप इसको A को इस point के सा join कर दें, तो ये 30 का angle है, जी ये 30 का angle तो बन गया, अब रह गया B, C, 2.5 है, यानि B से C, 2.5, 2.5 की आप ऐसे आक लगा दें, जी 2.5 की compass को ली, B को center ले लिया, इस तरह से आपने आक लगाई, ये आक एक जगा, एक point पे टाच कर रही है, ये middle point आप समय लिए इस point पे, point का नाम C रख दें, तो ये A, B, C triangle बन गी, तो इदर लिखा था, इस case में one triangle बनी है, जी तिसरे question में B, C, A, C given है, angle बनाना है B पे, B किस लाइन में, इदर B नहीं है, ये तो A, C है, इसमें B है, पहले ये 5 cm की line लगा लें, जी, B, C बनी, 5 cm, अब B पे angle कितना है, 60 का, तो यहां 60 का angle ट्रॉ करें, ये पहले इस तरह आख लगाई, फिर यहां रखके ये लगाई, तो ये बन गया 60 का, अब ये B को और इस point को join कर दें, जी, तो ये 60 का angle बन गया, अब आपके पास है, A, C, यानि C से A डूनना है किदर है, 3.5 cm की आख लगाएंगे, B को center लेके, C को सोरी, C पे रखके आप, ये आपने C पे रख ली, compass खोल के 3.5 की इसका आख लगाई, ये आख इस वली ray को कहीं भी intersect नहीं कर रही, इट मिन A point हमें नहीं मिल रहा, तो जब intersect नहीं कर रही, तो मिन triangle नहीं बन रही, अगर आप C पे A इस point का नाम इसका या किसी का नाम भी ले लें, लेट इसका नाम आप A ले लें, आप इसको जोइन कर दें, तो वो triangle तो बनेंगी नहीं, जी लेट इस point का नाम A ये था, हमने जोइन कर दिया, तो triangle तो बन ही नहीं, triangle वो थी जिसमें तीन vertex हों, यानि एक vertex है, दूसरा है, तीसरा तो ही नहीं, तो लिखेंगे triangle is not possible in this case, triangle is not possible in this case.